नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका रेंकर पॉइंट उनलाइन ग्लास में आप सभी का स्वागत है आज हम पढ़ने जा रहे हैं 1857 की करांदी 1857 की करांदी जो भारत रास्ट में EIC के खिलाफ East India Company की खिलाफ जो कारी किया गया था जो विरोध किया गया था वो आज हम पढ़ने जा रहे हैं बहुत इस आलिम तरीके से आपको ये जो टोपिक है सभी महत्पून एग्जामों में बहुत हल्पूल होगा बहुत योगदान करेगा तो देखिए हम बात करते हैं अटारा सो सत्ताओन की करांती के समय हमें क्या क्या चाहिए किस किस चीजों के लिए हम जानते हैं या किस किस पद के लिए हमें आउश जबता है तो अटारा सो सत्ताओन की करांती के समय ब्रिटेन की महारानी याद रखना आपको जो ब्रिटेन की महारानी है कौन होगी वि ब्रिटेन का प्रधान मंत्री लाड पार्म इस्टर्न याद रखना आपको पार्म इस्टर्न याद रहे ब्रिटेन का जो प्रधान मंत्री है वो को था पार्म इस्टर्न था जबकि भारत का जो सासक है भारत का जो गवर्नर जनरल है वो है लाड केनिंग और भारत का जो सासक तरिति स्तट्न, तो दिल्ली का बाद स्या बहदूर सा जफर शेकंड दीती है याद रखा अपने 800 सक्ताउन मंत्री लृड पार मिस्टोर्न भारत का गवर्नअर जनरल जीजी जिसे कहते है वो है लाड़के निंग और बारत का सासक रहा है बहादूर सा जवर लीती है अब बात करते हैं जो यह ठारा सो सत्ताउन की करांती है इसके रिजन क्या है कारण क्या है तो सबसे पहले हमें यह देखना है हम क्यों अंग्रेजों के खिलाब किस वज़े से कोई ना कोई हमारी वज़े होगी जब हम East India Company के किलाब जाते हैं तो इसके सामने आपके सामने रखे हैं सामाजी की आधार में करण दूसरा है आरतिक करण तीसरा है राजनेति करण चोता है सेन्नी करण और पांचवा है ततकालिन करण इसी के कारण भारत में करांती होती है अब आपको यह है तो दीरे दीरे हम अंग्रेजों की खिलाब हो जाते हैं कहीं ना कहीं हम यूँ सोचते हैं कहीं ना कहीं हम यूँ कोशीज करते हैं कोई भी प्रतेक वेक्ति अगर अंग्रेजों की खिलाब जाता है तो कैसे जाता है देखो आप पहला रिजन सामाजीक आवलिकदार में क सतीप्रथा क्या नाम था सतीप्रथा हम जानते हैं गलत है हम जानते हैं किसी वेक्ति की मरत्यु पर उसकी पत्निया उसकी प्रेमी का अपने प्राण नियुचावर करें तो उसको क्या कहते हैं सतीप्रथा कहते हैं हम जानते हैं कि ये गलत था लेकिन भारतियों के सामने ये स उन्होंने इसको बंद कर दिया था राजा राम मोहनराई के प्रियास से 1839 में कब कर दिया था राजा राम मोहनराई के प्रियास से 1839 में इस परंपरा को बंद किया था दूसरी परंपरा आपके सामने याद रगना है एक प्रता है दास प्रता कौन सी प्रता दास प्रता और इस दासपर्ता को लाड विलियम बेटी ने कब बन कर दिया था 2832 में कर दिया था तो निशी तौर पर क्या है जो भारतिया परंपरा जो भारतिया धर्म था उसको क्या करना था परिवर्तन करना चाहते थे कौन लाड मेकाले इसको सरवाधिक परिवर्तित करना चाहता था भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जनक जी से कहा जाता है लाड मेकाले गवर्नर जनरल वो सबसे जादा करना चाहता था लेकिन भारतिये परंपराओं को परती बंद करके उन्होंने अंग्रेजी परंपराओं को भारत में थोपने का परियोग क या प्रियास किया था जिस वजे से जो रीजन आपके सामने आ जाता है और वो रीजन आपका है सामाजिक या धार्मिक कर्ण तो भारत में निवास करने वाला प्रतेख वेक्ति जो धर्म को बहुत सरुपरी मानता था अपने लिए बहुत इंपोर्टेंट महत्मुन मानता था उसने क्या करा बारतिये परमपराओं को परिवर्तित होते देखती हुए उसके मन में ये आता है कही ना कहीं अंग्रेजों को यहां से बार करना है कहीं ना कहीं भारत से अंग्रेजों को बगाना पड़ेगा अपने धर्म के खिलाब आज तो ये धर्म परिवर्थन कर रहे हैं, कहीं से कुछ और भी हो सकता था, तो याद रखना है, जिस कारण से, जिस वेक्ति ने, इन परंपराओं के कारण, अमरे जों का विरोध करने की सोची, उस करांति करने के लिए परियास करने का प्लान बनाया, प्लानिंग करी, योजना तैयार करी, उसको हम किस में सामिल करते हैं, सामाजिक यादधार में कारण में सामिल करते हैं, तो भारतिये, वो इंदुस्तान के वो लोग, जो धर्म परिवर्थन, या धर्म की रिती रिवाजों के छेड़ खानी करने के कारण क्या होता है, उनके खिनाप जाते हैं, जब 27 जुलाई 27 जुलाई 1856 को इसे लागू कर दिया था जो भारत में हम पढ़ते हैं सिंग सवन सत पुरुस वजन कदली फलिक बार तिरिया तेल हमीर हड चडे नदू जी बार मतलब तिरिया तेल यह जीज दूसरी बार होती नहीं है लड़की का विवा दूसरी बार होता ही नह तो इस भारतिय परमपराओं को चेड़ने के कारण जो जिस व्यक्ति ने विरोध किया उसको हमें किस में सामिल करेंगे सामाजित कारण या धार्मिक कारण में सामिल करेंगे just समझ में आया होगा आपको दीचिए दूसरी बात करता हूं मैं आप से यहां हम यूम हैसूस कर ये सोचते हैं निस्षी तोर पर दूसरा रीजन क्या है वो दूसरा आपको सोचना है और दूसरा रीजन आपके सामने आर्थिक करण, क्या था आर्थिक करण, अब ये जो आर्थिक करण है किसे समझना है, सबसे पहले एक वेधी था जिसका नाम था दादा भाई नेरोजी, क्या नाम था दादा भाई नेरोजी, इन्हों ने एक पुस्तक लिखी थी उस पुस्तक का नाम है The Poverty and Un-British Rule in India, रूल इन इंडिया पुस्तक है, इस पुस्तक में याद रम ना है, उन्होंने पहली बार ये दिखाया था, 1851 में, कब दिखाया था, 1851 में, कि भारत में अंगरेज जादा से जादा टेक्स ले रहें, और उस धन को क्या कर रहे हैं, इंगलेंड निसकासित कर रहे हैं, ये प् प्रेजों के खिलाब विरोद किया हम उसको किस में सामिल करते हैं आर्थिक कारण में सामिल करते हैं किस में सामिल करते हैं आर्थिक कारण में सामिल करते हैं इसको और अगर आप देखना चाहते हैं तो निस्सी तोर पर यूं कहा सकते हैं उस समय अगर अकाल पड़े पसल कोड़े मारे जाते थे तो इस वज़े से बारत्ये किसान अंग्रेजों की प्रसास्निक विवस्ता से परिशानते और जो अंग्रेजों रिदो करने का प्रियास या या प्लानिंग करें अम उसको किसम ऐसमिल करते हैं आर्थिक करन्द में करते पहले यहाए यह सब से कावन में धन निसकासन का जो सिद्धान दिया था वो किसने दिया था दादा भाई नेरो जी ने दिया था किसने दिया था दादा भाई नेरो जी ने दिया था तो याद रखना है आपको आर्थिक कारण को अगर हम समों में रखते हैं तो आर्थिक कारण जो है वो कौन करता ह किसानों के द्वारा जो विरोध किया गया उसको हम किस में सामिल करते हैं आर्थिक कारण में सामिल करते हैं किस में सामिल करते हैं आर्थिक कारण में सामिल करते हैं तो देखिए निसी तोर पर हम जानते हैं ये जो विशियस्ता है ये जो कहानी है इसके लिए निस्सी तोर पर आपको याद रखना है याद इसलिए भी रखना है कि कहानी क्या है तो भारतिये किसानों ने अंग्रेजों के खिलाब जो विरोध किया हम उसको किस में सामिल करते हैं आर्थिक कारण में सामिल करते हैं दूसरा अगला जो बात कर का और भारत का सासक कौन था बहादूर सा जपर इसको लाल किला खाली करने तक का आदेश दे दिया था कि हमें यहाँ पर अंग्रेजों के चावनी के लिए अतियार एकत्रीत कर रहे हैं इसलिए किसे आदेश दे दिया था बहादूर सा जपर और बहादूर सा जपर जो दिती बारत का सबसे बड़ा सा सकता अब इसको सिर्फ इसलिए आदेश दे दिया कि लाल किला खाली करना पड़ेगा तो ये विरोध करेगा नहीं करेगा इसके समर्तन के जो बादस्याओं में सासकों में विरोध करेगा या नहीं करेगा करेगा बिल्कुल करेगा अब दूसरी ओर एक और निती लाड़ डलोजी निती अपना दी ती अड़प निती इसको कहते हैं गोध निशेद निती जिसके उत्रा अधिकारी नहीं है उसका सामराज्य EIC का सामराज्य हो जाएगा किसका हो जाएगा EIC का सामराज्य हो जाएगा अब जैसे आप बताएं उसके काका, बतीजा, भाई सब तो होंगे लेकिन उनको नहीं मिलेगा उसका सामराज्य किसके पास चला जाएगा EIC के पास चला जाएगा तो जिस B जिसे हम टी एदराबाद मैसूर और तंजोर का जो सामराज्य चीना गया था वो इसी अड़प निती गोद निशेद निती के तैद चीना गया था देखो आप एदराबाद मैसूर और तंजोर इनके सामराज्ये को इनके सामराज्ये को याद रगना किसके तैद इसी अड़ाप निती के तैद गोद निशेद निती के तैद इनको क्या कर लिया था अड़ाप लिया गया था तो निशी तोर पर जिस राजा के सामराज्ये को जबर्दस्ती चीना गया था, जिसने विरोध किया, वो विरोध किसमें सामिल होता है, राजनेतिक करण में सामिल होता है, तो देखिए तीन आपके सामने में अभी तक, जो धर्म की बात करेगा, जो धर्म के लिए काएगा, वो सामाजिक में आएगा, जो किसान प्रताडित ह को आर्थिक में आएगा राजा प्रताडित होगा और राजनितिक में न आएगा तीन करन आपके सामने में दिस्भा अगली निशित तोर पर आपका ये जो कारी है इंगला जो कारिशकारण है कों साःन है कुंसा करन ने कारन को आप सिन्नी कारण भारत में पहले एक एक्जाम हुआ करता था उस एक्जाम का नाम आपको याद रखना है और उस एक्जाम का नाम है आई-स, sorry, ICS क्या नाम था? भारत में पहले एक्जाम हुआ करता था, उस एक्जाम का नाम था ICS, ICS मतलब आजकल इसे IAS कहते हैं क्या कहते हैं? IAS कहते हैं और इसे IAS कहते हैं तो याद रखना पहले के जवाने में इसको दो लोग देते थे एक तो British और एक Indian एक तो British और एक Indian अगर कोई British इसे पास करेगा तो उसे जीलाधीस की नोगरी मिलती थी कौन सी जीलाधीस की नोगरी और भारती इसे पास करेगा तो उसे हवलदार की नोगरी मिलती है पेपर एक ICS पेपर एक ही है उसका नाम है ICS और अगर British से पास कर लेगा तुसे collector की नोकरी दी जाएगी और भारत का पास करेगा तुसे अवलदार बनाया जाएगा और फिर भी ये अवलदार बनेगा अवलदार बनने के बाद भी इसके नीचे जितने भी अंगरेज अधिकारी है जितने भी नीचे इसके चोटे मोटे जो भी अंगरेज अधिकारी उनको क्या करना पड़ेगा सेलूट करना पड़ेगा तो ये याद रखना इसका ego इसका attitude तो क्या है जिला collector बनना जिला दीस बनना लेकिन आपको क्या याद रखना है वो याद क्या रखना है आपको इसे क्या बनाया जाता था अवलदार और निशी तोर पर जो विध्यारती मित्र जो है या विध्यारती गण जो है पड़े लिके लोगों ने अंग्रेजु का विरूत किया अम उसे किसमें सामिल करेंगे से तो याद रगना है आपके सामने आगे चार करण के एठारा सो सत्ताउं की करांती अंग्रेजों के खिलाब क्यों ही थी तो पहला सामाजिक यहां धार्मिक दूसरा आर्थिक तीसरा राजनितिक और चोथा सिन्यकरन अब सब मोका डूंड रहेते कब मोका मिलेर्चो का मारे तो हम इसके इतिहास के पन्नों में अंग्रेजों के खिलाब की गतिवीदियों को एक गति दें, गंतव ये को प्राप्त करें, तो वो एक मौका था इनके सामने और वो है ततकालीन कारण, कौन सा कारण, ततकालीन कारण, तो दिखिए आपके सामने ततकालीन कारण क्या होता ह इस तत्कालिन करण की मैं आपसे चर्चा करता हूँ देखो तत्कालिन करण क्या है तत्कालिन करण की बात करें आपसे तो क्या होता है निसीत तोर पर आप याद रखो वो कौन सा है इस आपको याद रखना है जो आपके सामने में ने एक बताया था भी के भारत का जो गवर् जनरल है वो कौन है लाड केनिंग क्या नाम था लाड केनिंग ये जो लाड केनिंग है इस लाड केनिंग के लिए आपको याद रगना निस्सी तोर पर कि भारत का गवर्नर जनरल है और ये जो भारत का गवर्नर जनरल है उसको निस्सी तोर पर अपन को सोचना है क्या करना है सोचना है तो याद रगना है निस्सी तोर पर क्या याद रगना है इस विशेस को याद रगना है और विशेस क्या है आपके सामने वो विशेस आपको याद रगना है और कहानी को केसे याद रगना है ये बहादुर सा जफर के किलाब की कहानी या गवर्नर जनरलाड केनिंग की कहानी केसे याद रखना है केसे याद रखना है तो निस्सी तोर पर आप याद रखेंगे हम अभी निस्सी तोर पर क्या करेंगे निस्सी तोर पर क्या करेंगे इसकी कहानी को देखते है देखवा यह जो गवर्नर जनरल है लाड के निग भारत में पहले बंदूग चलती और समाप्त करने के बाद, समाप्त करने के बाद याद रना, ब्राउस बेंड समाप्त करने के बाद, इसने चला दी, राइफल एनफिल्ड, कौन सी चला दी, राइफल, और इस राइफल में क्या लगता था, कार्तुस लगता था, क्या लगता था, क्या लगता था, कार्तुस जनरल लाड केनिंग ने क्या किया था निशी तोर पर आपको याद रगना है पहले एक बंदूख चलती थी उसका नाम क्या है ब्राउस बेन या बेस और इसके इस्तान पर क्या चला दी राइफल एंफिल्ड और ये जो राइफल एंफिल्ड चलाई आप देखो राइफल एंफिल्ड चलाई उसमें क्या लगता है कार्थूस और कार्थूस को मुह से तोड़ना पड़ता था और ये जो है किस से बनता था चर्वी से और चर्वी किस की होती थी गाई और सुवर की चर्वी होती थी तो निशी तोर पर हिंदु धर्म के लोग गाई को मानते हैं मुस्लिम धर्म के लोग सुवर को मानते हैं तो पूरे राष्ट ने मोका जो मिला उसको अउगत कराया मोका जो मिला क्या है हम सामाजी करण से परेशानते हम आर्तिक करण से परेशानते हम राजनिती कारण से परेचानते और हम सेन्नी कारण से परेचानते तो उसको जो मौका मिला उसको हम क्या कहते हैं ततकालीन कारण कहते हैं और ततकालीन क्या कारतुस में लगी चर्बी ततकालीन कारण था और उस ततकालीन कारण को परीपरजेंट कैसे करते हैं देखिए पर आप जानती है एक बंगाल में चाओनी पढ़ती है जिसका नाम है बेरकपुर कौंसी चाओनी बेरकपुर बंगाल यहाँ एक वेक्ति था जिसका नाम था मंगल पांडे क्या नाम था मंगल पांडे इस मंगल पांडे ने क्या याद रखना आपको इसको पहली बार बेरक पुर्चावनी बंगाल में पता चला कि जो हम कार्तोस उपियों कर रहे हैं कार्तोस उपियों कर रहे हैं वो गाई और सुवर की चर्बी से बन था देखो क से पहले ये उटता, इसनान करता, मंदीर में पूजा करता, फिर खाना काता, और फिर अपने सेनिक कार्य के लिए निर्वान करता, सेनिक कार्य की गतिविद्यों को आगे बढ़ाता, तो पहले इसके लिए धर्म था, उसके बाद अपना दूसरा कार्य था, तो इसके क्या करत कि यहसा क्यों बोल रहा है he sa hui नी सपता है इनों ने क्या करा इसका एक मित्र था हिनका एक मित्र था उस एक बेरत्पुचाउणी में मित्र है जिसका नाम है हाय इंसलिए ये नाम है हाय ये ये यू सं कहीं है क्याम है ये सा तो नहीं सकता यह तो बारूज से बनी हुई एक क्या है जो बारूज से बनता है मंगल पांडी को अगले दिन फिर वेख्ति मिलता है फिर यह वही गत्ति विद्य करता है पहले Gujanor Pooja फिर मारच के दिन 토א कॉंसे दिन उंतीस मारच केम मंगल पांडे को जाकर दिखा दिया कि यहां पर कार्तुस बन रहा है जहां पर किस गाय को बाला जा रहा है निकाला जा रहा है उसकी जर्भी निकाली जा रही है उसको चीर फाड की जा रही है वो सब गतिवी दिया किस ने देखी मंगल पांडे ने और जैसे मंगल पांडे ने यह देखा कौन सी तारिक को 39 मार्च को सीधा ही किसके पास हयूरसन और हयूरसन को क्या कर दिया हयूरसन को डारेट क्या कर दिया याद रगना आगो ठोग दिया कौन सी तारिक को 29 मार्च को और इसको हयूरसन को बचाने वाला एक अधिकारी बाग आया था और वो अधिकारी जो वा गया, उसको भी क्या कर दिया, अध्या कर दी, तो राजस्तान की बात करो, भारत की बात करो, तो कहानी क्या है, भारत में करांती, या करांती की सुरुवात की, जो कहानी है, वो बेरकपुर में पहली गटना हुई, और गटना का हुई, 29 मार्च को, कार्तुस का विरोध कर पर बेरकपुर रेजिमेंट कौन सी? 34 NI रेजिमेंट फिर याद रगना है? यहां बेरकपुर में इंदुस्तान के तो कम सेनी थे, अंग्रेजी जादा थे, तो बेचारों ने जादा विरोध नहीं किया, और ये 1877 की एक मात्र गटना बन कर रहे गया, क्या बन कर रहे गया? गटना बन कर रहे गया, करांती की क्या बन कर रहे गयी? गटना बन कर रहे गयी, क्योंकि इस विरोध को, इस विद्रो को, दो लड़े, तीन लड़े, और दो मरे, उनसे क्या फर्क पड़ता है? उसे करांती हम नहीं कह सकते हैं, करांती की सुरुवात हम नहीं बता सकते तो निस्सी तोर पर आपको क्या याद रहना है मंगल पांडे को पकड़ा गया क्योंकि भारतिये से निकम थे और इसे 8 अपरेल 1857 को क्या दे दी फांसी दे दी और जैसे ही पांसी दी जाती है तो भारत में करांती का पहला सईद कोन है मंगल पांडे कहां का है बेरकपुर है कौन सी रेजिमेंट है 34 रेजिमेंट इसने कब मारे थे 29 मार्च को कितने 2 वेगती एक तो मित्र 7 रेजिमेंट था साथ में रेजिमेंट वाला सेनिक था और दूसरा एक अधिकारी है जिसका नाम बाग है तो निस्सी तोर पर याद रहना बारत में पहला मंग करांती का जो सहीद है वो 8 अप्रेल को कोन था मंगल पांडे कहां पर बेरकपुर ये करांती की मात्र क्या है करांती की मात्र क्या है गटना गटना ना की करांती सुरुवात नहीं हुई अभी क्योंकि तीन आदमी लड़े दो मरे फिर एक उसके बदले में उसको भी मारा गया ये कोई करांती की गटना नहीं है ये करांती की नहीं हो सकती क्योंकि तीन आदमी मरे हैं इसे हम विदो नहीं कह सकते हम बड़ी चीज नहीं बता सकते 1800 सत्ताओं की करान्ती की सिर्व ये क्या है पहली गटना है जो कब हुई थी 29 मार्ज तो अपने सामने 1800 सत्ताओं की दो तारीक अपने को मिल गई एक तो 29 मार्ज और दोसरी 8 अप्रेल तो पहली जो संबन्द है वो मंगल पांडे ने कितने वेक्ति मारे दो वेक्ति मारे और उसके बदले 8 अप्रेल को मंगल पांडे को क्या हुई फांसी हुई और फांसी हुई तो आपको ये याद रखना है ये ध्यान रखना है कि निसी तुर पर राजस्तान की बात करू भार इसी कब मिली तो याद अभनई आपको आठ अप्रेल को अंगरेजों नियोचावर करता है अपनी वीरगती को पराप्त होता है तेंक्यू यह सिर्फ आपके सामने कटना है आगे की बाद अगली क्लास में करते हैं धन्यवाद